हाई गाईज वेलकम टू मैं न्यू ब्लॉग गुड मॉनिंग अभी सुबह के नाइन ओक्लॉक हो रहे हैं और हम लोग जा रहा है आज वाटर पूर पजा है मैं तो बहुत एक्साइटेट हूं क्योंकि मुझे बहुत बड़ा तलाब देखने को मिलेगा और आप लोगों को क दिखाऊं की हाइज फैनली हम लोग वाटर पर जहाज पर पहुंच गए हैं कि एसी गरिटी अंकल बैठे हैं अंकल लोग अंदर जा सकते हैं अहां उद्धर है तलाब मैं प्यास में ले जाके बताते हूं यह गाई इस तलाब दिख रहोगा आप लोगों को बहुत खुल सूरत ना जा रहा है देखिए बहुत ही सुन्दर लग रहा है आने से यहां इसका गार्डन भी बहुत प्यारा है बहुत सारा फ्लावर है इस तलाब में बहुत सारी मचलिया है बहुत बड़ा है वो कमपनी है बहुत जो दूर दूर तक दीख रहे है न यह पूरा कमपनी है पूरा कमपनी के बीच में बना है तलाब बहुत बड़ा है इसका गार्डन बताते हैं आप लोगों को इसका गार्डन देखी बहुत ही सुन्दर है बहुत सुन्दर फ्लावर लगा है बीजाइन बहुत अच्छा है इसका पुरा कोकोनाइक का पेड लगा है नारियाल का पेड लगा है सामक्वे टाइम गूमने आन में बहुत अच्छा लगेगा अबी तो धूप है हम लोग आया थे उतर टाइम नहीं था बट अब धूप खिल रही है धूप लग रही है देखिए अच्छा डिजाइन किया गया है इस जगे को बहुत अच्छा डिजाइन दिया गया है, बहुत ही सुन्दर लग रहा है, मुझे तो बहुत मजा आ रहा है, इधर छाओ भी है, क्योंकि कोकोनट का पेड़ लगा है, नारियार का पेड़ लगा है, इसलिए, तो आम के टाइम ज्यादा अच्छा लग रहा हो, लगेगा यह जगा, फिर भी छाओ है, पुरा पेड़ है, पेड़ बहुत लगा है, यहाँ, मेरा बेटा तो खेल रहा है, देखिए नीचे भी यह प्लावार जड़ ला है, बहुत अच्छा लग रहा है, पूरा नीचे गीर पेड़ से इधर भी छोटी छोटी फ्लावर लगी है पत्तियां लगी है बहुत खुचुरत है पूल को देखे बहुत ही सुन्दर लग रहा है बहुत ही सुन्दर ट्री है यह धर रूम से रहने के लिए आपको और गाडन दिखाती हुमाई इधर यह चत बनाए है इधर बैठने को कोई आए तो ठक जाए तो बैठ सकते हैं इधर यहां से तलाब बहुत पास में है थोड़ी दूर में पानी नजदीक है यहां से लेकिन वहां जाने को इतना लाउड नहीं है क्योंकि पत्थर पत्थर है कुछ भी गिर जाएगा तो इसलिए सीक्रूटी अंकल ने उदर जाने के लिए मना किया है इसलिए नहीं जा रहे हैं हम लोग देखिए गाडन दू पारी है तो ऐसे देखने में थोड़ा आख को नहीं देख पारी हूं मैं कि बहुती सुन्दर लग रही है घास है पूरा अब लोग बताती है कि मैं नीचे चल रही हूं घास पे मेरे को अच्छा लग रहा है यह पत्ती है याइन वाला इसमें चोटा-चोटा फ्लावर आ रहा है यह बहुत अच्छा लग रहा है मेरा बेटा खेल रहा है इसको भी मज़ा आ रहा है फस्ट वार ऐसे जगा देखके इधर देकी पूरा नारियाल का पेड लगा है यह यहाँ नारियाल ज्यादा लगता है इधर आके आप लोग साम के टाइम बैठ सकते हैं गाई से देखिए इता बड़ा पेड में फ्लावर लगा है फूल लगा है क्या चीज का पेड है नहीं मालूम फूल बहुत अच्छा दिक रहा है यह बताती हूं आप लोगों के बहुत सुन्दर लग रहे हैं पूरा पेड में फूल लगा है बहुत खुश्चूरत लग रही है कि उच्चे भी देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे आके रेश्च कर सकते हैं बहुत अच्छा लगेगा पूरा पेड है यह इसी का पेड है पूरा यह फूल का पेड है यह यहाँ पे जो लगा है वो बहुत मस्त लग रही है फूल इधर भी रोड है यह को कोनट का वाई यह कोनट का पेड लगा है पूरा अब कबीर बेटा से पूछने है इसको कैसा लग रहे कबीर कबीर कैसे लगा थे पिटे कैसे लग रहा तेजे यहां के वह क्या है बेटा क्या है बेटा हूं मम तलाब तलाब नहाने जाएगा उसमें नहाने जाएगा बुडू करेंगा है यह फूल बहुत बहुत खुचुरात लग रही है बहुत सुन्दर दिग रही है तो गाइस मैं गाड़न के और अंदर जा रही हूं अंदर और बहुत अच्छा है देखिए यह चुटा चुटा नारियल का पेड़ है लगा है यहां नारियल पेड़ ज्यादा लगी है इच्छाओं भी चाहिए बहुत अच्छा प्लेस अभी है ने देरी तलाव जिक्री होगी आप लोगों को जिक्री होगी आप बाज़ है जिक्रीए एक प्लाव कि वह भी होगी थे नुटाँ कि अच्छा फ्रावर लगा है इसको क्या बोलते नहीं मालूम हमारे भाद समित इसको कागज का फूल बोलते हैं किन वार कभी रा रहा है एक बार निकल गया जूल के एक इसल पट्टी कभीर है चल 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 अब लोग फैनली घार जा रहे हैं मेरे कभीर बेटा बहुत आगे निकल गया है देखिए दौण रहा है उसको घर जाने में जल्दी है हाई गाई फैनली हम लोग रूम पर पहुँच गाए बहुत दूर था पैदा लाए इसलिए थोड़ा डलदल फिल हो रहा है बहुत धुप था तो और आटो नहीं मिला इसलिए हम लोग पैदा लाए टू किलमेंट सर पैदा चल न पला लोगों को अब क्या मुलते हैं मैं खाना बराऊंगी जा रही हूं वीडियो पसंद आ गया होगा तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं नेक्ट ब्लॉग पे